Hello students, welcome to my channel physics with Bishal sir. आज के क्लास में हम लोग ray optics का एक One shot video बनाने वाले हैं और इस वीडियो में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। कुछ क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, कुछ क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन यहाँ पे मैंने इस, अ, क्लास में हम लोग आज करने वाले हैं आप लोगों के साथ। एंड एक्सक्लूसिवली इस सभी क्वेश्चन का आंसर भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए इस क्लास को थोड़ा गौर से कीजिए, टाइम लेके कीजिए, समझ के कीजिए, वीडियो को बीच में पॉज करके कीजिए ताकि आपके एग्जाम के लिए हेल्प हो। तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का जो मेन टॉपिक है वो है ray optics, ठीक है, मिरर और लेंस पार्ट। उसके बाद आ, हम लोग माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप वो वाला पार्ट भी हम लोग कवर किए हैं। <clears throat> तो ray optics का आज हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। So let's start. यहाँ पे देखिए, first question, an object A B is kept in front of a concave mirror as shown in figure. ठीक है, ये कंकेव मिरर है शोन इन फिगर। तो क्वेश्चन क्या बोला है कि complete the ray diagram showing the image formation of the object. How will be the position intensity be affected if lower half of the mirror is, uh, painted black? इस टाइप का क्वेश्चन जनरली, uh, ये जो क्वेश्चन है वो एक लेंस रिलेटेड एक क्वेश्चन आप लोगों को एनसीईआरटी बुक में मिल जाएगा। बट इस बार के एग्जाम में क्या हो सकता है कि मिरर के ऊपर बेस करके ये पेंटेड वाला पोर्शन, तो इसका आंसर किस तरीके से देंगे हम लोग देखते हैं। जनरली इस टाइप का क्वेश्चन, uh, Cbse board exam में पूछे जाते हैं, तो इसलिए हम लोग को प्रैक्टिस करना होगा। तो फर्स्ट का आंसर जो है यहाँ पे देखिए, रे डायग्राम को किस तरीके से हम लोगों ने कंप्लीट किया। ये एक बहुत ही ईजी है, सी से पास होने से, डायरेक्टली सी से ही आते हैं, उसके बाद पैरेलल रे जो फोकस से पास होते हैं। So ultimately we get the image in between C and F. C और एफ के बीच हम लोग को क्या मिला, इमेज मिल गया, ठीक है। तो ये है फर्स्ट आंसर। सेकंड का क्वेश्चन यहाँ पे बोला है कि how will be the position and intensity change होगा। No change in position of the image, image का पोजीशन चेंज नहीं होगा क्योंकि ऊपर का जो हाफ पोर्शन है उस हाफ पोर्शन से हम लोग इमेज को रिट्रेस कर सकते हैं। ओके, सो बाकी का अगर हम लोग पेंटेड कर देते हैं ब्लैक कलर तो क्या होगा, ब्लैक कलर कर देंगे तो इमेज तो मिल जाएगा बट इंटेंसिटी जो है वो कम हो जाएगा, ठीक है। So intensity will get reduce, same answer as lens के समय हम लोग जैसे करते हैं। सो यहाँ पे भी क्या होगा, इंटेंसिटी कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि जो रे ऑफ लाइट नीचे वाला पोर्शन हाफ, कनकेव मिरर का हाफ वाला पोर्शन से आने वाले थे वो नहीं आएंगे। So move on to the next question.
ये एक्चुअली लेंस मेकर फार्मूला के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को लेंस मेकर फार्मूला भी आप लोगों को मिल जाएगा। बाद में आप लोगों को Cbse board exam का मार्किंग स्कीम के बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन में देखिए, how does focal length of a lens change when red light incident on it replaced by violet light. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक रेड लाइट मैंने चूज ही इस तरीके से किया ताकि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज हम लोग डिस्कस कर सकें। रेड लाइट को क्या किया, वायलेट लाइट, यानी कि रेड लाइट आप लोग को वेवलेंथ वाइज यहाँ पे देखना है। जो वेवलेंथ है रेड लाइट का ज़्यादा है, वायलेट का वायलेट का कम है, तो यहाँ पे कम वाला वेवलेंथ यहाँ पे यूज़ किया है। Give reason for your answer. हम लोग को ये पता है this is what, this is lens makers formula, ठीक है, ये है लेंस मेकर फार्मूला। तो यहाँ पे हम लोग को ये पोर्शन देखने को मिला है F proportional to one by mu minus one, यानी कि यहाँ पे क्या है, वायोलेट का म्यू ज़्यादा है रेड से, है ना, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, decreases, decrease of focal length of lens, ठीक है। इंक्रीज अगर होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो फोकल लेंथ कम हो जाएगा। Hence we say that replacing red light with violet light decrease the focal length of the lens. Focal length क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। फाइन, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप लोगों को सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि ये जो फार्मूला लेंस मेकर फार्मूला से आया है, ये फार्मूला, ओके। उसके बाद ये हम लोग को पता होना चाहिए कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वायलेट कलर का ज़्यादा होता है, रेड कलर का कम होता है, ओके। वेवलेंथ के साथ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ओके। वेवलेंथ के साथ जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो proportional to one by lambda square, बाद में हम लोग देखेंगे, ठीक है। कॉची फार्मूला, कॉची फार्मूला इसको बोलते हैं। Define power of a lens, कुछ इजी क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछे जाते हैं सीबीएसई एग्जाम में, तो इसलिए जो छोटा छोटा डेफिनेशन है वो आप लोग मिस नहीं कर सकते, ठीक है। Define power of a lens, lens का पावर वन बाई एफ, और एफ क्या होगा, मीटर में होना चाहिए। राइट इट्स ऐसा डायोप्टर, ठीक है, डायोप्ट्रे होगा, डायोप्टर नहीं होगा यहाँ पे, डायोप्ट्रे, ओके। उसके बाद डिड्यूस द रिलेशन, यहाँ पे क्या है, दो lens, combination of thin lens placed coaxially, ठीक है, यह है इसका फिगर, हम लोग को पता है, ये ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है इसका इजी प्रोसेस, फिर भी यहाँ पे थोड़ा समझा देता हूँ आप लोगों को। फॉर लेंस ए इस तरीके का होगा, लेंस बी इस तरीके का होगा, तो हम लोग सम करेंगे, उसके बाद हम लोग को ये पोर्शन देखने को मिलेगा।
फाइन, तो ये हम लोग को समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। Convex lens of focal length 25 centimetre is placed coaxially in contact, ठीक है, कोएक्सियली इन कंटैक्ट। आप लोग को जो एग्जाम में पूछे जाएंगे न्यूमेरिकल वो थोड़ा धीरे धीरे पढ़ना है, क्या क्या गिवन है वो लिखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप लोग गिवन लिख दीजिए, क्योंकि गिवन लिखने के बाद यहाँ पे एक्चुअली cbse का मार्किंग स्कीम जो है, गिवन पे हाफ मार्क्स होता है, फॉर्मूला पे हाफ हाफ मार्क्स होता है, फिगर पे हाफ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक डेढ़ mark, one and half mark up to one and half mark आप लोग बिना मैथ्स किए क्वेश्चन को समझ के स्कोर कर पा रहे हैं, ठीक है, ये एक प्लस पॉइंट है। सो मार्किंग स्कीम जानना बहुत ज़रूरी है। मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा मार्किंग स्कीम के ऊपर ताकि ताकि आप लोगों को हेल्प हो सके, ठीक है, जान सके आप लोग। सो, यहाँ पे क्या बोला है कि कन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ है 25 सेंटीमीटर, ये है determine the power of the combination. Actually power क्या होता है, पावर ऑफ कॉम्बिनेशन होता है P one plus P two, दोनों का simple, but with a sign. Sign क्या होगा, कनकेव का होता है माइनस, कन्वेक्स का होता है plus. So this is the ultimate formula, तो माइनस वन हो जाएगा आंसर। सो माइनस कौन सा लेंस का होता है, माइनस होता है कनकेव लेंस का, यानी कि ये जो पूरा सिस्टम है वो एज ए देखिए diverging in nature, diverging nature हो जाएगा, यानी कि वो कनकेव मिरर के जैसा बिहेव करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि थोड़ा जल्दी करना होगा, बहुत सारा क्वेश्चन यहाँ पे है। As a whole one shot में हम लोग इस वीडियो को ख़त्म करने वाले हैं विद इन लिमिटेड टाइम, ताकि आप लोगों को बोरिंग फील ना हो। एग्जाम भी टाइम पे सर पे है तो डेफिनेटली uh, क्या है कि ज़्यादा देर तक मोबाइल पे बने रहना वो थोड़ा टाइम लॉस हो जाता है, तो इसलिए आप लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा 1.5x पे ये वीडियो चला सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोले हैं, thin convex lens two surface, okay. ये क्या हुआ है कि derive the help of ray diagram lens maker formula. ये जो लेंस मेकर फार्मूला है boardexam के लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आने का चांसेस है, कंफर्म तो नहीं बोल सकते बट आने का चांसेस रहता है ऑलवेज। ओके, सो डिड्यूस जो है ये मैंने आ, एक सिंपल वे में ऑलरेडी मेरे चैनल पे पोस्टेड है, आप लोग देख सकते हैं lens maker formula. First of all आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, ऑलरेडी आपको बोल चुके हैं हम लोग कि प्लेलिस्ट में जाइए, जाने के बाद ray optics class 12 उसमें जाने के बाद पूरा आप लोगों को सभी वीडियो टॉपिक वाइज आप लोगों को मिल जाएगा। सो, यहाँ पे मैं और एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे आप लोगों को जो है लेंस मेकर फार्मूला आप लोगों को दिखने को मिल जाएगा डिराइवेशन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A biconvex lens made of transparent medium of refractive index 1.25 is immersed in water of refractive index 1.33। Water का 1.33 है और जो ग्लास है उसका 1.25 है। फाइन, यानी कि जब रे ऑफ लाइट ग्लास में एंटर करेगा, ग्लास से जाएगा वाटर में, यानी कि higher medium, higher optical denser medium to rarer medium जाएगा। तो डेंसर टू रेयरर जब जाता है ये क्या होता है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाता है, यानी कि इट डाइवर्जेस। सो ये डाइवर्ज लेंस की तरह बिहेव करेगा। बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। बार बार बोल रहा हूँ, जो जो क्वेश्चन मैंने सेट किया totally NCERT based question, NCERT in text, NCERT exercise और एनसीईआरटी uh, पूरा बुक से ये टॉपिक मिला के मैंने यहाँ पे क्वेश्चन सेट किया, अलॉन्ग विद प्रीवियस ईयर्स को भी मैंने मिला के यहाँ पे क्वेश्चन सेट किया। तो इसलिए ये जो ये जो वीडियो है या फिर ये, ये जो क्लास है आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है। आ, ऐसा हो सकता है कि इसी टाइप का क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम हॉल में दिखने को मिल जाए, क्या पता। ओके, सो दैट्स वाई थोड़ा अच्छी तरीके से आप लोगों को सॉल्व करना है, आप लोगों को देखना है ये video. Let's let's start the next question. A converging lens of refractive index इतना दिया गया है, kept in a liquid medium having same refractive index, what would be the focal length of the lens in this medium. Okay, so हम लोग को ये पता है, ये लेंस मेकर फॉर्मूला है, तो यहाँ पे इसको हम लोगों ने इस तरीके से लिखा है। ओके, यहाँ पे दोनों का क्या है, सेम है, यानी कि अगर दोनों का सेम हो जाएगा वन आ जाएगा, one minus one zero, so this is the form, यानी कि focal length infinite. Focal length infinity किसका होता है, जब एक ग्लास प्लेट की तरह, यानी कि एक प्लेन की तरह अगर ये बिहेव करता है तभी उसका क्या होता है, फोकल लेंथ हो जाता है इन्फिनिटी। ठीक है, यानी कि स्ट्रेट लाइन में हो जाता है फोकल लेंथ, कभी पॉइंट में मीट ही नहीं होगा, यानी कि बहुत दूर जाके, यानी कि इसका प्लेन स्ट्रेट हो जाएगा। ठीक है, plane glass plate. Fine, important question है। Next question, draw a plot showing variation of power of a lens with wavelength. देखिए ये क्वेश्चन क्या पूछा है, पावर के साथ वेवलेंथ का, पावर के साथ वेवलेंथ। सो यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑलरेडी मैंने ये डिस्कस कर चुके हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है A plus B by lambda square, ये एक्चुअली कॉची फार्मूला है। एक्चुअली यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है, refractive index proportional to one by lambda square, इतना हम लोग बोल सकते हैं। ठीक है, अच्छा चलो नेक्स्ट प्लॉट करना है। Okay, power, so power equal to one by F हम लोग को पता है, ये लेंस मेकर फॉर्मूला है, फाइन। तो लेंस मेकर फॉर्मूला में अगर हम लोग ये, ये अगर हम लोग पुट कर देते हैं पावर की जगह पे, तो हम लोग को क्या मिलेगा, यहाँ पे देखिए clearly power of a lens proportional to N minus N, यानी कि refractive index minus one. It implies that power of a lens decreases with increase in wavelength. Wavelength अगर इंक्रीज होगा तो पावर डिक्रीज हो जाएगा, यानी कि वन बाई लैम्डा स्क्वायर, तो वन बाई लैम्डा स्क्वायर इस तरीके का ग्राफ आता है, जीरो हो जाएगा वन बाई लैम्डा स्क्वायर, ठीक है, इस तरीके से डीके होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, गिवन एफ ए फिफ्टीन सेंटीमीटर कहाँ पे दिया है, ओके फिफ्टीन सेंटीमीटर, वन पॉइंट फाइव दिया हुआ है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, एल का दिया हुआ है लिक्विड का वन पॉइंट सेवन। उसके बाद हम लोग यहाँ पे एक्चुअली फोकल लेंथ हो जाएगा टेन सेंटीमीटर। ओके, मैंने शायद गलती से प्रिंट कर दिया टेन सेंटीमीटर, यहाँ पे एक्चुअली टेन सेंटीमीटर देखिए, क्योंकि रेडियस ऑफ फोकल लेंथ दिया है, focal length twenty centimetre in air has same radius. Okay okay, ये फोकल लेंथ ट्वेंटी हो जाएगा। एक्चुअली मैंने जल्दबाजी में करते करते क्या हो गया, यहाँ पे गलती हो गया, ठीक है, तो ट्वेंटी सेंटीमीटर हो जाएगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। सो इसको लेके ये थोड़ा आंसर डिफरेंट आ जाएगा, बट कोई बात नहीं, प्रोसीजर आप लोग को देखना है। For length of lens in liquid हम लोग को क्या करना है कि डिवाइड कर देना है। एक इक्वेशन मिलेगा, ये जो लेंस मेकर फॉर्मूला है, ये लेंस मेकर फॉर्मूला से हम लोगों को एक फोकल लेंथ का इक्वेशन मिलेगा लिक्विड पे, और एक मिलेगा डाइवर्जिंग लेंस का, लेंस का और एक मीडियम का, ठीक है। दोनों का हम लोग अब अगर हम लोग रेशियो कर लेंगे तो इस तरीके का हम लोग को दिखने को मिलेगा। तो ये अगर हम लोग वैल्यू बिठाएंगे यहाँ पे हो जाएगा, इसका आंसर कुछ इस तरीके से निकलेगा। हालांकि यहाँ पे मैंने तो कुछ गलती किया तो इसका आंसर थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, आप लोग कमेंट करके करके लिख सकते हैं, मैं इसको बाद में चेक कर लूँगा, बट सिंपल कैलकुलेशन है तो डेफिनेटली इसको आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोला, with the help of suitable ray diagram derive the mirror formula. Mirror formula, lens formula, इसके साथ और एक आ, मैं ऐड कर देता हूँ बोर्ड के लिए लेंस फार्मूला, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, फाइन, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। तो लेंस फार्मूला मैंने ऑलरेडी क्या बोला हूँ कि प्लेलिस्ट में आप लोग देख सकते हैं, ऑलरेडी है, तो this is the way. So हम लोग यहाँ पे थोड़ा स्किप कर रहे हैं, ओके, तो ये है हम लोग को ultimate expression. Next question, ओके, ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, तो इसको थोड़ा स्टार मार्क लगा दीजिए। ओके, स्टार मार्क बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Ray of monochromatic light incident on one faces of equilateral triangle prism, trace the path of ray through the prism, hence derived an expression for refractive index for the material of prism in terms of angle of minimum deviation and refracting angle. यानी कि मिनिमम डेविएशन से एक क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है, इतना ही इंपॉर्टेंट है। डिफरेंट सेट होगा तो डिफरेंट सेट के लिए डिफरेंट क्वेश्चन हो सकता है, कुछ कुछ, अ, अलग क्वेश्चन देते हैं। तो ये है प्रिज्म। ओके, सो प्रिज्म का जो फॉर्म है वो ऑलरेडी, अ, क्या है कि इस तरीके का आता है, ठीक है, sine A plus delta M by two divided by sine A by two. ये आप लोगों को थोड़ा यहाँ पे प्रूफ करना है, कुछ इक्वेशन, ये वाला इक्वेशन, आ, ये वाला फॉर्म को यूज़ करके बहुत ही ईजी है। ट्रायंगल वाइज आप लोग देख सकते हैं, मैं थोड़ा यहाँ पे जूम आउट करता हूँ। ओके, सो आप लोग स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे रख सकते हैं, this way, this way. Okay, तो आप लोग के लिए स्क्रीनशॉट लेने का एक चांस देता हूँ। अब विद इन सेकेंड आप लोग स्क्रीन, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आप लोग थोड़ा सॉल्व कीजिए, लोग को ईजिली हो जाएगा। सो होपफुली आप लोगों ने ले लिया है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे और एक क्वेश्चन दिया है, देखिए आ, ये वाला जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम लोग बाद में थोड़ा सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन boardexam में आए हैं, बहुत बार आए हैं, बहुत बार आए हैं। सैम्पल पेपर में भी आप लोग को इस टाइप का क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। Total internal reflection, total internal reflection से ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन एटलीस्ट देख के जाइए, इस क्वेश्चन से आ, इस, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में मिलने वाले हैं, ठीक है। Okay, next question, ray of light incident on equilateral glass prism, उसका है root three, moves parallel to the baseline of the prism inside it, find the angle of incidence. So हम लोग को पता है ये अगर इंसिडेंस एंगल है तो यहाँ पे एंगल 60 डिग्री होता है, तो यहाँ पे 60 डिग्री हो जाएगा, बाकी हो जाएगा 30 डिग्री, क्योंकि नॉर्मल 90 डिग्री पे होता है, तो आर इक्वल टू 30 डिग्री उतना मिल गया। सो ये है हम लोग का फॉर्मूला। उसके बाद इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, करने के बाद यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस आ जाता है 60 डिग्री, फाइन। सो ये है सिंपल सा एक मैथ्स फार्मूला के ऊपर इजीली हो जाता है, फाइन। इस टाइप का क्वेश्चन एक्चुअली आते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि जो क्वेश्चन पेपर सेट करने का फॉर्म है वो डिफरेंट टाइप का होता है। एक्चुअली इस पर क्वास थ्योरी लगाया जाता है। आ, मैं थोड़ा इंफॉर्मेशन के लिए बोल देता हूँ, ठीक है। के स्टैंड्स फॉर नॉलेज, इस टाइप का क्वेश्चन यहाँ पर सेट होता है। U stands for understanding, A stands for application, okay, S stand for skill. ये बताने का मेन रीज़न ये है कि आप लोग समझ सकते हैं कि कितना इजी होगा, कितना टफ होगा। देखिए नॉलेज बेस्ड जितना ज़्यादा होगा क्वेश्चन में वो बहुत ईजी हो जाएगा, अंडरस्टैंडिंग भी ऑलमोस्ट ईजी हो जाता है, थोड़ा समझ के कर सकते हैं। एप्लीकेशन स्किल बेस्ड जब होता है, स्किल बेस्ड बहुत ही टफ हो जाता है, क्योंकि इसमें डिफरेंट टाइप का स्किल आप लोग को यूज़ करना पड़ता है, यानी कि स्किल बेस्ड क्वेश्चन अगर ज़्यादा रहता है तो टफ हो जाता है बोलते हैं। एप्लीकेशन बेस्ड भी थोड़ा बहुत है, तो इसलिए इस टाइप का एक्चुअली cbse board में क्या होता है कि चारों में से ज़्यादातर नॉलेज बेस्ड और अंडरस्टैंडिंग बेस्ड आता है, स्किल बेस्ड बहुत कम आता है, बहुत कम आता है, हार्डली 2-3 मार्क्स 4 मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो इसलिए टफ होने का चांसेस बहुत कम है, ईजी क्वेश्चन आने का चांसेस है, इसलिए कॉमन क्वेश्चन को आप लोग टारगेट कीजिए, ठीक है। तो ये है next question, define magnifying power of a telescope. Telescope का मैग्नीफाइंग पावर ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसके साथ एक्सप्रेशन भी लिखा गया है। मैग्नीफाइंग पावर क्या है? रेशियो है किसका? Angle subtended at eye by the image to the angle subtended at unaided eye by the object, ठीक है। इमेज बाय ऑब्जेक्ट जो एंगल यहाँ पे बनाते हैं उसको हम लोग magnifying power. Beta by alpha हम लोग को पता है, F O by F E, so this is the ultimate expression, ठीक है। डी क्या है? Least distance of distinct vision, okay, D means least distance of distinct vision. चलो next question, how is the working of telescope different from a microscope? Very important. Microscope और टेलीस्कोप का डिफरेंस क्या है? वेरी सिंपल है। माइक्रोस्कोप हम लोग छोटा ऑब्जेक्ट देखने के लिए यूज़ करते हैं और टेलीस्कोप सेलेस्टियल बॉडीज़, बाहर हेवनली बॉडीज़ को देखने के लिए यूज़ करते हैं, वेरी फार ऑब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद फाइनल इमेज क्या होता है? Magnified relative to the size unaided seen by unaided eye, while final image uh, formed by microscope is magnified relative to its absolute size. उसमें भी बड़ा दिखाई देता है। ऑब्जेक्टिव क्या होता है? देखिए टेलीस्कोप का ऑब्जेक्टिव जो है वो बड़ा होता है, ऑब्जेक्टिव लेंस, और आईपीस छोटा होता है, क्योंकि बहुत दूर से लाइट आता है तो ज़्यादा लाइट गैदर करना पड़ता है। वायरस माइक्रोस्कोप के लिए जो ऑब्जेक्टिव लेंस है, फर्स्ट लेंस, वो छोटा होता है क्योंकि ऑब्जेक्टिव छोटा है, ठीक है, आईपीस थोड़ा बड़ा होता है माइक्रोस्कोप के लिए, कंपाउंड माइक्रोस्कोप के लिए। उसके बाद एंगुलर मैग्निफिकेशन का यहाँ पे एक न्यूमेरिकल दिया है, देखिए This one focal length यहाँ पे दिया हुआ है of the objective are this and this corresponding, find the position, ठीक है। Angular magnification of thirty of thirty in normal adjustment, normal adjustment में थर्टी यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टोटल मैग्नीफिकेशन थर्टी है, F E five, F O one point two five. हम लोग को पता है मैग्नीफिकेशन ऑलवेज मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। नॉर्मल एडजस्टमेंट में थोड़ा बहुत हम लोग को जो फॉर्मूला है वो थोड़ा चेंज हो जाएगा, डी बाई एफ ई हो जाएगा इतना। सो एम ओ हम लोग के पास है सिक्स, एम ओ का फार्मूला, फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, V O by U O, okay. So इसमें बिठाने से वी ओ मिल जाता है। उसके बाद हम लोग को क्या निकालना है, यू ओ। किस तरीके से निकालेंगे, लेंस फार्मूला यूज़ करके ये हो जाएगा, ठीक है। सिंपल है, सिंपल एक सिंपल सा इक्वेशन है। आ, सिर्फ आप लोगों को क्या है कि एंगुलर मैग्निफिकेशन का वैल्यू जो है वो, एक्सप्रेशन जो है वो आप लोगों को दिमाग में रहना चाहिए। उसके बाद कैसिग्रेन, ठीक है, लेवल डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप, बार बार मार्क कर रहा हूँ रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप, ठीक है। Mention its two advantage, reflecting type telescope यही है, ठीक है। तो ये आप लोगों को थोड़ा अच्छी तरीके से देख के जाना है। उसके बाद एडवांटेज क्या है, फ्री फ्रॉम क्रोमेटिक एबरेशन, क्योंकि यहाँ पे लेंस है ही नहीं तो क्रोमेटिक एबरेशन नहीं आएगा। रिजॉल्विंग पावर ग्रेटर, ठीक है, रिजॉल्विंग पावर भी ज़्यादा है, बहुत अच्छा है। Next, draw ray diagram for formation of compound microscope, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इंपॉर्टेंट है भी, ये आप लोगों को बाद में मिल जाएगा रे डायग्राम। उसके बाद यहाँ पे क्या दिया है कि hence obtain the expression total magnification when image is formed at infinity, ये आप लोगों को थोड़ा ध्यान में रखना है, image is formed at infinity पे तब क्या करना है, तब जो मैग्निफिकेशन है वो निकालना है। तब यहाँ पे एम ई इतना है, यानी कि एम ई इतना, तो M E into M O, ठीक है, this is the ultimate form. यहाँ पे एम ओ हो जाएगा, actually M O printing mistake है, एल बाई एफ ओ, ठीक है, L means length of the length of the tube, ठीक है। सो ये आप लोग थोड़ा देख लीजिए, बट जब इमेज इन्फिनिटी तक फॉर्म होता है तब ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, तब ये फॉर्मूला हम लोग को मिलता है। Fine. Next question, ray diagram of refracting type telescope, define magnifying power, write its expression. Question भी इस तरीके का ही आएगा, टू मार्क्स थ्री मार्क्स का क्वेश्चन ज़्यादातर आएगा, ठीक है। तो ये है टेलीस्कोप का ऑब्जेक्टिव, देख सकते हैं यहाँ पे बड़ा है, आई लेंस छोटा है, ठीक है। तो ये है मैग्नीफाइंग पावर, तो this is the ultimate form, ठीक है।
फाइन। लिमिटेशंस क्या है? Image is not free from chromatic aberration, chromatic and spherical aberration तो आएगा ही। Aperture of objective should be large for high resolving power. Aperture को क्या करना है? लार्ज करना है। अभी अपर्चर को लार्ज करना थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, यही है एक्चुअली डीमेरिट। प्रॉब्लम इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे देखिए एज है, तो इसको खड़ा रखने के लिए बहुत बड़ा सा एक लेंस है, तो इसको रखने के लिए एज तो शार्प होता है ना, तो टूटने का चांसेस ज़्यादा रहता है, तो यही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए क्या बोला है कि R B G, R G B तीन रे यहाँ पे गिरा है, फोर्टी फाइव डिग्री यहाँ पे दिया हुआ है, नाइन्टी डिग्री करके यहाँ पे जा रहा है। तो क्वेश्चन पूछा है कि which one of the three ray will emerge out of the prism, कौन सा बाहर निकल जाएगा और कौन सा अंदर इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। तो मैं थोड़ा यहाँ पे ट्रेस कर रहा हूँ, देखिए इस तरीके से जाने के बाद तो यहाँ पे हम लोग एक नॉर्मल ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एंगल हो जाएगा 45 डिग्री, फाइन। सो 45 डिग्री नहीं होगा एक्चुअली, यहाँ पे जो है यस 45 डिग्री नहीं होगा, ये हम लोग को निकालना होगा। देखिए कैसे निकालेंगे, हम लोग के पास तीन ये जो है वैल्यू है रेड ग्रीन ब्लू का। सो रेड ग्रीन ब्लू का हम लोग को जो फॉर्मूला पता है कि mu is equal to one by sine C, ठीक है, sine C means critical angle. So यही फॉर्मूला यूज़ करके यहाँ पे हम लोग बिठाएंगे, आ, तो ये बिठाने के one by one point three nine इसका वैल्यू इतना आता है। सो एक्चुअली हम लोग देखिए यहाँ पे एक्चुअली ये जो पार्ट है, ठीक है, साइन 45 बिठा के इसका वैल्यू जो निकल के आता है वो आता है वन पॉइंट फोर वन फोर। तो हम लोग को ये जो वैल्यू मिला है one point seven one seven definitely forty five degree से ज़्यादा है। अगर ज़्यादा होता है तो ये इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा, यानी कि हम लोग कौन सा किया, रेड कलर, तो रेड कलर इंटरनली रिफ्लेक्टेड हो जाएगा, ठीक है। बाकी दो जो वैल्यू है वो लेस देन 45 है, लेस देन 45 मीन्स ये इमर्ज आउट हो जाएगा, निकल जाएगा। So blue and green colour will emerge out. कितना सिंपल है, सिंपल कैलकुलेशन करेंगे बस हो जाएगा। चलो, draw schematic ray diagram of reflecting type cell already done. Okay, write to importance of advantage of justifying reflecting advantage भी बोल दिया है। Objective of telescope is larger focal length large aperture. क्यों होता है? क्योंकि यही तो है, क्योंकि ऑब्जेक्ट बहुत दूर है, वहाँ से लाइट आने में बहुत कम लाइट आता है, तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ लाइट गैदर करना पड़ेगा। और टेक्निकली इसका आंसर अगर हम लोग देंगे रिजॉल्विंग पावर के हिसाब से, ये है resolving power. Okay, to increase the resolving power of telescope large aperture of objective lens is required. ठीक है, रिजॉल्विंग पावर को इंक्रीज करने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Yes, almost half an hour हो गया है, सो इसको थोड़ा जल्दी ख़त्म करना होगा। कंपाउंड माइक्रोस्कोप बहुत इंपॉर्टेंट है, expression of magnifying power repeated question है, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है, बहुत बार आया है। वाई ऑब्जेक्टिव शॉर्ट अपर्चर क्यों होता है, short focal length, same answer हो जाएगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट भी तो छोटा है ना, यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट भी तो छोटा है, माइक्रोस्कोप क्या देखेंगे हम लोग, वायरस बैक्टीरिया स्टोमाटा वो सब देखते हैं, ठीक है। So this is the form M O, M O and M E, this is M O actually, ठीक है। तो angular magnification one plus D by F E, so total magnification क्या हो जाएगा, M O into this. So ये एक्चुअली फॉर्म आता है जब इन्फिनिटी ते फॉर्म होता है, तो डी बाई एफ ई हो जाता है, ठीक है। उसके बाद एल बाई एफ ओ तो ऑलरेडी है, फाइन, ये है M O L by F O. So ultimately ये जो फॉर्म और एम ई है दिस, तो इसके लिए हम लोगों को क्या है, ये दोनों मल्टीप्लाई करना होगा। और एक होता है ये, ये वाला एम ई है ये, and this is M O. So M O तो कांस्टेंट ही है, एम ई चेंज हो जाता है इन्फिनिटी के समय, तो इन्फिनिटी के समय ये फॉर्मूला आ जाता है, ठीक है। अपर्चर सिमिलर वे में हम लोगों ने यहाँ पे uh, इसका आंसर दिया है, resolving power on decreasing the aperture of the objective value of sine theta decreases, hence resolving power decreases, ठीक है, इसलिए अपर्चर थोड़ा बड़ा करना होगा। Decreasing focal length value of sine theta increases, hence resolving power increases. Very good. यहाँ पे क्या बोला है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, rebel diagram for simple again compound microscope का, ठीक है, तो इस तरीके से ड्रॉ करते हैं। Astronomical telescope expression for magnifying power बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी पे थोड़ा देख के जाइएगा, ये वाला जो फिगर है इंपॉर्टेंट है। हाँ, उसके बाद वेव ऑप्टिक्स बाद में हम लोग करेंगे, ये है मैग्निफिकेशन, ठीक है। सो अल्टीमेट मैग्निफिकेशन ये मिलने को हम लोग को मिल रहा है। Diameter of objective is kept large to increase the intensity of the image, क्या बोला कि ज़्यादा लाइट गैदर करना होगा, उसके बाद रिजॉल्विंग पावर ऑफ माइक्रोस्कोप को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। तो इतना तक हम लोगों ने जो पार्ट हम लोगों ने यहाँ पे रिवीजन दिया है वो है total internal reflection, compound microscope, telescope, Cassegrain reflecting, refracting उसका एडवांटेज, उसके बाद ray optics से बहुत सारा क्वेश्चंस, न्यूमेरिकल्स, प्रिज्म के ऊपर question. So almost all part हम लोगों ने, उसके बाद डिराइवेशन भी किया है लेंस मेकर फार्मूला का, ऑलमोस्ट ऑल पार्ट हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर चुके हैं ओवरऑल। तो ये जो वीडियो है आप लोगों को कुछ आइडिया देंगे एग्जाम में किस तरीके का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किस तरीके से आप लोग सॉल्व करेंगे, किस तरीके से आप लोग लिखेंगे। सो ये क्वेश्चन पैटर्न को आप लोगों को थोड़ा समझना है।
थोड़ा घुमा के तो डेफिनेटली देंगे एग्जाम में, तो थोड़ा थोड़ा दिमाग को क्लियर रख के, शार्प रख के आप लोगों को सोचना है क्या क्या पूछे हैं एग्जाम में, क्या क्या पूछेंगे और क्वेश्चन को किस तरीके से घुमा के दिया है। तो आप लोग भी घुमा के सोचिए थोड़ा। गिवन वाला पार्ट पहले लिखिए, फिगर लिखिए, उसके ऊपर बेस करके फॉर्मूला लिखिए, उसके बाद न्यूमेरिकल कीजिए, ठीक है। सो होपफुली ये वीडियो आप लोगों को डेफिनेटली हेल्प करेगा एंड ये वीडियो से क्वेश्चन आने वाला है श्योर शॉर्ट। ओके, सो इसलिए अच्छी तरीके से देखिए, बार बार देखिए, पॉज करके देखिए। So all the very best and thank you very much.